पिछले तीन दिनों में पुतिन की तीन ऐसी मीचिंग हुई है जिसके बारे में जानकर अमेरिका और उसका नाटो ग्रुप बहुत जादा देश्वत में है पुतिन ने सीधे सीधे परमाणू खत्रे की तरफ आगा कर दिया है यूकरेन के बहाने पुतिन क्या करने जा रहे है इसके बारे में कुछ चौकाने वाली बाते पता चली है जो आपको भी हैरान कर देंगी देखे रिपोर्ट जलिस्की की मिसाइल का जवाब आटम बम पुतिन के वाट राप में फसा सूपर पावर वाशिंटन को दहलाएगा पुतिन का मिसाइल मैन यॉरप में अमेरिका से छल नेटों की जमीन खिसकी रूस ने आरपार की जंग शुरू कर दी है यॉक्रेन के कैई शहर आतिशी अगनिबान की मार जहल रहे है उडेसा में पुतिन की कलस्टर वार हैट के सीरियल धमा के शुरू हो चुके है कलस्टर वार हैट से लेस मिसाइलों की मार के साथ यॉक्रेन के उडेसा में शाहिद और कामीकेस से बारूदी रॉकेट की बॉच्छार हो रही है रूस ने यॉक्रेन के जापरिजिया को के एच फिप्टिनाइन गाइड़ेट मिसाइल से दहलाया है जापरिजिया और उडेसा में बरस रहा बारूद रूस के क्राइमिया से शुरू हुए हमले के आगे कुछ भी नहीं क्राइमिया से पुतेन आर्मी इसकंदर मिसाइलों को अदा दुन दाग रही है रूस के आक्रमन में आई तेजी की वज़े भी बहानक है युक्रेन डिफेंस फोसेस ने रूसी हमले की जो डिटेल दी है उसके मताबिक युक्रेन के रक्षाबलों जिसमें विमान रोधी मिसाइली काईया मुबाइल फायर ग्रूप और एलेक्ट्रोनिक युद्ध शामिल है रूसी केच 59 मिसाइल और दस हमलावा ड्रोन को मार गिराने में कामियावी हासिल की है यह हमले निप्रो पेट्रोस्क, सुमी, उलतावा और माइकोलाई विलाके में एर डिफेंस सिस्टम से नाकाम किये गए है 14 सितंबर की शाम से रूस के हमले में तूफानी तेजी आई है इन हमलों में युक्रेन ने दावा किया है कि रूस ने प्रतिबंदित हत्यारों का इस्तिमाल कर आम नागरिकों की जान ली है ओडेसा में रूसी अटाक में एक नब विवाही जोड़े की मौत की जानकारी भी युक्रेन ने दी है रूस के मिसाइल हमले में ओडेसा की बहुमंजिला इमारतों में बने दफतर तबा हुए है ओडेसा मिलिटरी चीफ ओले कीपर ने दावा किया है कि रूस ने ओडेसा के बहरी इलाकों में ऐसी मिसाइले दागी है जिन में क्लस्टर वारहेट का इस्तिमाल हुआ है क्लस्टर वारहेट ऐसा हत्यार है जिसके एक वार से कैई धमाके किये जाते है असल में क्लस्टर बम लॉंच होने के बाद धमाके से पहले कई छोटे बमों में बदल कर तबाही मचाता है रूस युद्ध में पश्चिमी देशों के हत्यारों के इस्तिमाल से भड़का हुआ है युक्रेन की बदद कर रहे अमेरिका और पश्चिमी देशों को क्लियर मेसेज देने के लिए पुतिन ने हमले की धार तेज कर दी है हालक इसके बाद जू भी फ्रेट को हत्यारों के सप्लाई जारी है स्विडन ने युक्रेन को CB-90 बैटलशिप की नई खेप भेजी है कॉम्बैट बोर्ट 90 आई स्पीड एमफिबियस लैंडिंग क्राफ्ट है यह 18 पैराटूपर्स को पूरे गेर में ले जाने की शमता रखता है और साड़े चार तन तक का पेलोड ले जा सकता है CB-90 तीन बड़े कैलिबर ब्राउनिंग M2HB मशीन गन से लैस है इसके अलावा 40 mm MK-19 आटोमाटिक ग्रिनेड लॉंचर भी इसमें लगाया जा सकता है रिमोट कंट्रोल बैटलशिप 360 डिग्री में हमला करने की ताकत रखती है इस बैटलशिप का इस्तिमाल तोही जलशेत्रों में खनन और दुश्मन की निगरानी के लिए भी किया जाता है गाला सागर में ये बैटलशिप रूसी नेवी हमले का मुकाबला करेगी युकरेन को मिल रहे घातक हत्यारों ने पुरूस की टेंशन बड़ा रखी है जोन में जेलन्स की सेना लॉंग रेंज मिसाइल के हमले बंद नहीं करती है तो बहुत जल्द परमाणू धमा का भी मुम्किन है इसी टेंशन को लेकर अमेरिका और बिटेन में मैरतन मीटिंग का दौर भी चला है बिटेन की प्रधानमंत्री की स्ट्रामर और अमेरिकी राष्टपती जो बाइडन ने वाशिंग्टन में रूस युक्रेन युद पर लंबी बैटक की है जिसमें दोनों लीडर ने युक्रेन को लौंग रेंज मिसाइल के हमले पर ब्रेक लगाने के लिए मनाने का प्लैन बनाया है बाइडन स्टारमर मीटिंग में रूस की हार की भविश्वानी भी कर दी क्योंकि युक्रेन लंबे समय से अमेरिका और बिटेन से लंबी दूरी तक हमला करने वाले हत्यारों का इस्तिमाल करने की इजाज़त मांग रहा है युक्रेन को लंबी दूरी के मिसाइले इस्तिमाल की इजाज़त भी दी गई है लेकिन सिर्फ दुश्मनों के खिलाफ अपनी ही सीमा के भीतार बाइडन मानते हैं कि लॉंग रेंज मिसाइल वार में एक गेम चेंजर साबित हो सकती है हाला कि सूपर पावर अमेरिका को अंदाजा नहीं कि उसके हत्यारों के जबाब में जू होगा वो पूरी दुनिया के लिए मुसीवत से कम नहीं पुतिन पहले ही साफ कर चुके हैं कि अगर यूक्रेन ने लॉंग रेंज मिसाइल से हमले किये तो तैम आना जाएगा कि हमला पश्चिमी देशों और अमेरिका ने किया है इस हमले के जबाब में रूस न्यूक्लियर धमाके करने से नहीं रुकेगा और उधर समले के बीच परमानू युद का खत्रा बढ़ गया है चोकी आपको बता दे कि ब्रिटेन और अमेरिका ने लंबी दूरी की मिसाइल अटैक को ग्रीन सिगनल दिया तो रूस भी परमानू गोदाम खोलने में देरी नहीं करेगा देखे रिपोर्ट पुतिन जो कहते हैं वो करते हैं इसे युक्रेन की बरबादी साबित करती है अगर बिटेन और अमेरिका ने लंबी दूरी की मिसाइल अटैक को ग्रीन सिगनल दिया तो रूस के परमानू गोदाम खोलेंगे रूस के आटम बमो की पावर पूरे यॉरप को बरबाद कर सकती है प्रेजिडेंट पुतिन नुक्लियर धमाके की धमकी इसलिए भी दे रहे हैं क्योंकि सोवियल संग के पतन के बाद से रूस ने कभी आटम बमो का टेस्ट नहीं किया है प्रेजिडेंट पुतिन अमेरिका और नेटो से सीधे टकराने का पूरा मन बना चुके है इसे हाल में की जा रही रूस की गुडबाजी से भी समझा जा सकता है रूस ने महायुद के लिए अपना खेमा बेहद मजबूत बना लिया है प्योंग यांग से आई ये तस्वीर देखिए उत्तर कुरिया के तानाशा केम जॉंग उन से रूसी संग की सुरक्षा परिशत के सचिप सरगई शोईगू की मुलाकात हुई है इससे पहले प्रेजिडेंट पुतिन खुद केम जॉंग से मिलने जा चुके है रूस ने किम के साथ इरान को भी अपने पाले में लाकर अमेरिका की दुगदुगी बढ़ा दी है पश्चिमी मीडिया में दावा किया जा रहा है कि रूस और इरान में नुकलियर डील हो चुकी है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इरान और रूस में सीक्रिट अटमी डील हुई है जिसके तहत रूस इरान को नुकलियर प्रोग्राम की तकनीक साजा करेगा इसके एवज में इरान रूस को लॉंग रेंज मिसाइल से मदद पहुचाएगा फिलहाल इरान से रूस को फते 360 मिसाइले मिल रही है किम जॉंग उन आटमी पावर रखते हैं इरान को रूस नुकलियर पावर से लैस कर अमेरिका और बिटेन के खलाब वार जोन में उतार सकते हैं पुतिन के इस वार प्लान से जेलन्सकी और पच्चीमी देशों के होश उले हुए है जबकि अमेरिका पुतिन को वार्निंग देना बंद नहीं कर रहा